आज मैं आपसे कुछ अमेजिंग टिप्स और रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो आपको डेफिनेटली काम आएँगे। आपके काम करने का तरीका अगर आप थोड़ा सा भी बदलते हैं तो आपका काम आसान हो जाता है। ऐसे ही टिप्स मेरे चैनल पे आपको मिलती हैं। तो चलिए देर नहीं करते हैं, let's start. Hello friends, welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं और आज के अमेजिंग टिप्स देख लेते हैं। आज मैं आपको जामुन के ऊपर कुछ टिप्स भी देने वाली हूँ, रेसिपीज़ भी देने वाली हूँ। जामुन को कैसे सही तरीके से वॉश करना है ये मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बता दिया था। देखिए, चीज़ें हम खाते हैं बट सही तरीके से खाना, सही टाइम पे खाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि उसके पूरे बेनिफिट्स मिल सके। आज इसकी एक रेसिपी बताऊँगी आपको जो सभी को पसंद आएगी। फ्रेंड्स, जामुन ऐसे बच्चे खाना पसंद नहीं करते क्योंकि मुँह में तुरटपन लगता है, पर जामुन हमें खाना चाहिए तो आप इस फॉर्म में दे सकते हैं। बच्चे क्या बड़े भी आराम से इसे खा लेंगे। थोड़ी मेहनत ज़रूर लगती है बट ये काम करती है। तो इसको मैंने डी सीड कर लिया है और इसको फ्रीज़र में रख दूंगी ठंडा होने के लिए तीन घंटे के लिए। तीन से चार घंटे के में ये इस तरह से देखिए एकदम फ्रीज़ हो जाएगा, एकदम क्रिस्प हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए एकदम परफेक्ट। अब चलिए इसको मैं थोड़ा सा डीमोल्ड कर लेती हूँ, बट जामुन के फ़ायदे मैं आपको बता देती हूँ। ये हीमोग्लोबिन की मात्रा भी बढ़ाता है आपके शरीर में, विटामिन सी और आयरन से भरपूर होता है। चलिए बच्चों को दे रहे हैं तो एक अलग अंदाज में देते हैं। तो यहाँ नमक ले लिया है और मिर्ची पाउडर ले लिया है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप शुगर पाउडर का यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, और हल्का सा काला नमक ले सकते हैं। छोटे छोटे शॉर्ट्स यहाँ बना रहे हैं जामुन के। देखिए वैसे बच्चे जामुन एक एक दो दो या तीन खा लेंगे मैक्सिमम, बट शॉर्ट्स के फॉर्म में देंगे ना तो कितना सारा जामुन एक छोटे से शॉर्ट्स में आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से आप इसको फैंसी वे में देंगे तो बच्चे खा जाते हैं। वो बोलते हैं ना पहले आंखों से देख के खाते हैं और फिर ज़बान पे लगाते हैं, बस वही काम है। अच्छी तरह से अट्रैक्टिव फॉर्म में देंगे तो बच्चों को भी खाने में मज़ा आएगा, पीने में मज़ा आएगा। तो अब ये जो हमने जामुन को फ्रीज़ किए थे इसको ले लेंगे हम एक मिक्सी जार में और इसमें मैं डाल दूँगी शुगर। तो शुगर की क्वांटिटी आप डिपेंड कर सकता है कि जामुन कितना खट्टा है या कितना मीठा है। अब इसमें डाल देंगे आइस और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेंड्स भुना जीरा का पाउडर। आप चाट मसाला भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसे पीस लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पीस लिया है और इतना चिल होने के कारण ये ठीक से पीसा नहीं है, तो मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। धुएंदार ये है, है ना, बहुत ही चिलिंग है। गर्मियों में इतना ठंडा ठंडा पियेंगे आपको मज़ा आने वाला है। इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी ऐड करूँगी ताकि इसके बेनिफिट्स और भी बढ़ सके और इसे पीस लिया है। चलिए अब इसे सर्व करते हैं एक अलग अंदाज में ताकि सभी को पसंद आए।
ये एक शॉर्ट ग्लास में कितने सारे जामुन आ गए फ्रेंड्स। ऐसे तीन से चार या मैक्सिमम आप दस एक खा लेते होंगे, बट ये एक शॉर्ट ग्लास में कितने सारे जामुन आ गए और फटाफट बच्चे पी जाते हैं। इसका कलर भी इतना अट्रैक्टिव है, इसका टेस्ट भी इतना अट्रैक्टिव है और जूस फॉर्म में पीने की वजह से क्या होता है, तुरटपन नहीं लगता और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस फॉर्म में इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको मज़ा आ जाएगा। चलिए दूसरी रेसिपी भी बता देती हूँ। तो जो बचा है उसमें आप पुदीना ऐड कर सकते हैं और लेमन थोड़ा सा मैं ऐड कर रही हूँ और इसको मैं पीस लूँगी और इसकी एक अलग रेसिपी आपको बताती हूँ। तो आप क्या करें, ग्लास पे वही लेमन लगा दें। लेमन के बदले आप पानी भी लगा सकते हैं। बेसिकली इसको स्टिकी करना है हमें और ये हमारा ग्लास रेडी है। इसमें आइस डाल देंगे और जो अभी हमने पीसा वो ऐड कर लेंगे और ये हम बना रहे हैं जामुन का फुलजार। तो सोडा डाल देंगे तो गर्मियों में सोडा है, जामुन ठंडक देता है, पेट में राहत देता है, डाइजेशन के लिए अच्छा है। इसमें कुछ जामुन के टुकड़े डाल दिए और पुदीना ऐड कर लिया। तो इस तरीके से आप सर्व कर सकते हैं। मैंने ग्रेप्स का फुलजार भी आपको बनाना बताया था, आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया, ये भी आपको पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो अगर पार्टी वगैरह है तब भी आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दिखने में तो अच्छा दिखता ही है, टेस्ट में अच्छा है और हेल्थ बेनिफिट से भरपूर है। कैसी लगी ये दोनों रेसिपी ज़रूर कमेंट करें। तो आप गर्मी के सीज़न में अगर पूरा जामुन को एंजॉय करना चाहते हैं तो आप जामुन लेके आए, उसको जिस तरह से मैंने फर्स्ट में बताया है उस तरह से पीस ले और इसको आइस ट्रे में ऐड कर ले और इसे रात भर के लिए आप फ्रीज़ करने के लिए छोड़ दें। तो देखिए फ्रीज़ हो चुका है फ्रेंड्स। ये आइस क्यूब्स को आप निकाल ले, डीमोल्ड कर ले, एक कंटेनर में या जिप लॉक बैग में भर के आप इसे फ्रीज़र में रख सकते हैं चार से पाँच महीने के लिए, यानी पूरी गर्मी ये चलने वाला है। और इसको कैसे यूज़ करना है ये भी बताऊंगी। तो दो से तीन आप इस तरह से क्यूब्स ले लें, क्योंकि एकदम ये कॉन्सेंट्रेटेड क्यूब है फ्रेंड्स। और बस आपको इसमें पानी डालना है और ठंडा ठंडा आपका जो जूस है जामुन का वो रेडी हो जाएगा। आप इसमें सोडा भी ऐड कर सकते हैं और अगर शुगर चाहिए तो हल्का सा नमक चाहिए तो वो आप ऐड करके इसे एंजॉय कर सकते हैं। ठंडक देगा, विटामिन सी और आयरन से भरपूर होता है फ्रेंड्स, तो जामुन आपको खाना ही चाहिए। अगर आप जामुन को साल भर के लिए एंजॉय करना चाहते हैं तो ये टिप फॉलो करें, यानी साल भर के लिए कैसे इसे स्टोर करें, बहुत ही आसान तरीका है। सबसे पहले तो अच्छे बड़े टाइट जामुन ले, बिल्कुल भी गले हुए जामुन ना ले और अच्छी तरह से वॉश करके सुखा ले जामुन को और इस तरह से इसके सीड्स को अलग कर ले और पल्प को अलग कर ले। अब इसमें डाल देंगे दो चुटकी भर नमक और साथ ही में लेमन जूस। तो यहाँ एक कप जामुन का पल्प लिया है तो एक चम्मच मैं लेमन जूस ऐड करूँगी और दोनों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। दोनों ही इसकी रंगत को, इसकी टेस्ट को बरकरार रखता है, यानी टेस्ट को बढ़ाता ही है, तो आप ज़रूर ऐड करें इसमें। और इसको अब आपको फ्रीज़र में रखना होगा। तो फ्रीज़र में रखने के लिए आप छोटे-छोटे कंटेनर्स का यूज़ कर सकते हैं या जिप लॉक बैग का भी यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान ये देना है कि छोटे-छोटे क्वांटिटी में आप इसे स्टोर करें अलग-अलग पैक में, ताकि एक पैक निकाले और वो पूरा यूज़ हो जाए। देखिए जब हम ज़्यादा क्वांटिटी में स्टोर करते हैं तो क्या होता है, हम पूरा निकालते हैं बाहर, उसे डिफ्रॉस्ट करते हैं और फिर जितना चाहिए उतना लेते हैं और फिर से जो बचा है वो हम फ्रीज़र में रख देते हैं। तो उस दौरान वो जो प्रोसीजर करने में है ना, चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, इसलिए उसको हमेशा छोटी छोटी क्वांटिटी में आप स्टोर करें ताकि एक पैकेट निकालें और वो पूरा ख़त्म हो जाए। तो देखिए ये फ्रीज़ हो चुका है और इस तरीके से आप साल भर जामुन को एंजॉय कर सकते हैं। अगली जो टिप है ये भी जामुन को लेकर है। तो जामुन यहाँ मैंने 250 ग्राम के आसपास ले लिया है। इसमें साफ़ पीने का पानी ऐड कर लिया है। कढ़ाई में ले ले आप अच्छे मोटे तले बर्तन में और इसे गर्म करने के लिए छोड़ दे। यहाँ अच्छी बात यह है कि आपको इसको कट नहीं करना है, पूरा जामुन आप साबुत ही ले ले। जैसे जैसे गर्म होगा ये नरम होते जाएगा, यानी पल्प अलग हो जाएगा और इसके जो सीड्स है वो अलग हो जाएंगे। ये जो रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है फ्रेंड्स। तो बच्चे अगर नहीं खाते हैं इस फॉर्म में भी बच्चों को खिला सकते हैं। तो इसे मैं इस तरह से मैशर से मैश कर लूँगी या चम्मच के हेल्प से भी आप कर सकते हैं, आसानी से हो जाएगा। और ये रेसिपी बनाने में फ्रेंड्स 10 मिनट लगेगी फ्रेंड्स। और ये देखिए इसके सीड्स जो हैं ये अलग हो चुके हैं, तो सीड्स को मैं सारे निकाल लेती हूँ। तो और इसको फिर से मैं थोड़ा सा मैश कर लूँगी ताकि अच्छी तरह से सारा पल्प मिल जाए। और ये देखिए इतने सारे सीड्स सब अलग हो चुके हैं एकदम आसानी से। अब इसमें डाल दूँगी फ्रेंड्स वन फोर्थ कप के आसपास शुगर। तो आप इसमें डाल दें शुगर, और शुगर की क्वांटिटी आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसको अब हम मिलाते जाएंगे, गाढ़ा होने तक आपको इसको पकाना है। किस हद तक पकाना है ये अभी आगे आपको बताऊंगी। और इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाएं। देखिए अभी चम्मच पे बिल्कुल भी कोट नहीं हो रहा है। और अब देखिए अब ये गाढ़ा हो चुका है और चम्मच पे अब इसकी कोटिंग आने लगी है। बस इसी हद तक पकाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा करेंगे फिर ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा होगा। तो इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं गैस को ऑफ कर लेती हूँ और बस आप इसको हल्का हल्का चलाते जाएँ ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद भी हमें एक काम करना है, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो देखिए अब ये ठंडा हो चुका है, ये गाढ़ा भी हो चुका है, ये देख सकते हैं आप, ये परफेक्टली डन है। अब इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच के करीब लेमन जूस ताकि शुगर जो है वो क्रिस्टलाइज ना हो। तो हमारा जो जामुन का जैम है फ्रेंड्स वो बनके रेडी है। इसमें हमने कोई फूड कलर वगैरह नहीं डाला है, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डाला है, एकदम नेचुरल है। तो जो बच्चे नहीं खाते हैं बिल्कुल जामुन, तो उनको ये जो सारे तरीके आज बताए उस फॉर्म में आप उनको खिला सकते हैं, उनको डेफिनेटली पसंद आएगा। ये जब हल्का वार्म होता है ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसको ब्रेड पे, टोस्ट पे, पराठे पे लगा के बच्चों को दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी है। हफ्ता भर आप इसे आराम से फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि हमने प्रिजर्वेटिव नहीं डाला है तो बहुत ज़्यादा दिन इसे नहीं रख सकते हैं। हफ्ते भर आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। फिर आप दूसरा बैच बनाएं और एंजॉय करें। कैसी लगी ये जामुन के जैम की रेसिपी जो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, आपको मार्केट में भी नहीं मिलेगी, आप घर पे बना सकते हैं आसानी से। ज़रूर बनाएं और आपके फीडबैक दें।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो? कुछ नया सीखा कि नहीं और कौन सी टिप या रेसिपी आपको पसंद आई ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मेरी वीडियो देख के अगर आप कोई भी टिप या रेसिपी ट्राई करते हैं तो वापस आके आपके फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए friends, like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.